कुछ भाव पुष्प।
साहस, सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्पेशल बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। एक बार फिर ग्रंथ को लेकर सवाल उठे हैं और इस बार सवाल उठाया गया आर एस एस के प्रमुख Mohan Bhagwat ने। Mohan Bhagwat नागपुर में एक कार्यक्रम में ग्रंथ पर एक बार फिर समीक्षा की बात कह डाली। उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पहले ग्रंथ नहीं थे, मौखिक परंपरा से चलता आ रहा था। बाद में ग्रंथ इधर से उधर हो गए और कुछ स्वार्थी लोगों ने ग्रंथ में कुछ कुछ घुसाए तो गलत है। वहीं बात निकली तो सपा के खेमे में जा गिरी। समाजवादी पार्टी ने भी ट्वीट किया और लिखा कि संघ प्रमुख Mohan Bhagwat जी ने अब ग्रंथों पर सवाल उठा दिए हैं। अब कोई भाजपाई, कोई योगी, कोई मोदी, कोई कथित धर्म रक्षक साधु संत महात्मा Mohan Bhagwat पर सवाल खड़े क्यों नहीं कर रहा है? Mohan Bhagwat जी का पुतला कब फूकेगा? Mohan Bhagwat जी पर मुकदमा दर्ज कब होगा? Mohan Bhagwat जी के सर पर कथित धर्म धुरंधर इनाम कब रखेंगे? सपा के साथी यानी स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी ट्वीट कर इसके सवाल के जवाब पूछे। क्या आप सिर काटने, जीभ काटने, हाथ नाक काटने वाले तथा कथित ढोंगी धर्माचार्य सार्वजनिक रूप से गलती मानकर मेरी बात पर अमल करेंगे?
ये चॉइस तो हमारा है, ये चॉइस सिखाने वाला धर्म है, संतुलन देने वाला धर्म है। तो हमारा धर्म ये विज्ञान के अनुसार चलता है और विज्ञान को मनुष्य के लिए लाभकारी होने के लिए उस धर्म की आवश्यकता है। और इसलिए ये विज्ञान सामने लाना हमारी परंपराओं में हर विषय में दुनिया के अन्वेषण के हमारे पास हमारे पूर्वजों का किया कुछ न कुछ है। अब वो परंपरा से चलते आया। पहले हमारे यहाँ ग्रंथ नहीं थे, मौखिक परंपरा से चला, बाद में ग्रंथ हुए, वो ग्रंथ इधर से उधर चले गए, फिर बाद में स्वार्थी लोग भी घुस गए, उन्होंने ग्रंथ में कुछ कुछ घुसा दिया जो बिल्कुल गलत है। तो उन ग्रंथों की, उस परंपरा के ज्ञान की फिर एक बार समीक्षा आवश्यक है। समीक्षा के बाद जो इस कसौटी पर टिकेगा कि वो विज्ञान है और धर्म है, दोनों, वो विज्ञान है और लाभकारक ज्ञान है, उससे मनुष्य जाति का लाभ हो सकता है। उसके लिए आवश्यक एक अनुशासन है। उस अनुशासन सहित उस विज्ञान को लोगों के सामने अपने को लाना पड़ेगा।
डी एम के अध्यक्ष और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन का जन्मदिन धूमधाम से मनाया गया। इस मौके पर कई दिग्गज नेताओं ने शिरकत की थी। इस रैली में समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव भी शामिल हुए, लेकिन लखनऊ आते ही अखिलेश ने समाजवाद का पूरा सार सरकार को समझाने की कोशिश की। सदन में अनुपस्थित होने के बीच समाजवाद शब्द को लेकर बयान दिया गया था। अखिलेश ने एक के बाद एक हमले किए। उन्होंने कहा कि बी जे पी वाले कहते हैं सबका साथ सबका विकास, लेकिन बिना समाजवाद के सबका साथ सबका विकास संभव नहीं है। पूंजीवादी को बढ़ावा देना बी जे पी का काम है।
गरीबों को खुश करने के लिए छोटी मोटी योजना चलाते हैं। जातीय जनगणना करवाने से डरती है सरकार। यहां तक कि प्रयागराज की घटना का भी जिक्र करना अखिलेश यादव नहीं भूले।
समाजवादी विचारधारा से ही समाज में खुशहाली आ सकती है, एकता आ सकती है। ये कहते हैं we the people of India, फिर हिंदू मुसलमान का झगड़ा कौन करा रहा है? अगर आज सदन में बहुत सारे लोग कहते हैं we the people of India, हम भारत के लोग हैं, लेकिन राजनीति के लिए हम जाति में भी हैं, हमें कुछ भी कह दोगे आप, पूजा नहीं करने दोगे, हमारा अगर घर होगा तो उसको गंगा जल से नहलवाओगे।
कानपुर के समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी की परेशानी कम होती नहीं दिख रही है। पहले ही गैंगस्टर के मामले में जेल में बंद इरफान सोलंकी की आवासीय योजना में प्लॉट को जब्त करने के लिए कानपुर पुलिस गाजियाबाद पहुंची। हाथ में माइक थामे कानपुर पुलिस कमिश्नरेट के फील्ड खाना थाना प्रभारी एस के सिंह ने ऐलान कर दिया कि यह प्लॉट सरकार के हित बट्टा हो जाएगा। ये प्लॉट कानपुर से समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी का है। पुलिस के हिसाब से इसकी बाजार में कीमत करीब पांच करोड़ है।
ये कानपुर से मैं इंस्पेक्टर फील्ड खाना हूँ, जो अपने चार सदस्यीय टीम के साथ मधुबन बापू धाम थाने पर उपस्थित हुआ हूँ। ये इरफान सोलंकी जो वर्तमान समय में जेल में है और इनके ऊपर थाना जाजमऊ कानपुर नगर से एक सौ छप्पन बटा बाईस यूपी गैंगस्टर एक्ट के तहत अभियोग पंजीकृत हुआ है, जो थाना फील्ड खाना से हमारे द्वारा उसकी विवेचना की जा रही है। इरफान सोलंकी और उनके साथियों की जो अवैध संपत्तियां हैं उन्हें चौदह वन के तहत चिन्हित कर उन्हें राज्य सरकार के पक्ष में हितबद्ध किया जा रहा है।
सर कितने कितनी कीमत होगी?
अभी जो ये संपत्ति हमने चिन्हित किया है ये सी पैंतीस आवासीय संख्या है, ये तीन सौ वर्ग मीटर के लगभग है।
होली के मौके पर तरह तरह की हिदायत दी जाती है। उसी कड़ी में अमेठी में लोगों का आगाह कर दिया गया है। सामाजिक सौहार्द को किसी ने भी बिगाड़ने की कोशिश की तो कार्रवाई की जाएगी। ये अल्टीमेटम हुड़दंग मचाने वालों के लिए जो एस पी ने दे दिया है। एस पी ने शांति से होली मनाने की अपील की है।
देखिए, इस साल होलिका दहन सात तारीख और होली आठ तारीख मनाया जाएगा। इसी को लेकर पुलिस प्रशासन ने ऑलरेडी पहले से गांवों का श्रेणीकरण किया है। इसको तीन कैटेगरी में कैटेगराइज करके जो अधि संवेदनशील है वहाँ कम से कम अधिकारी को द्वारा भ्रमण किया जा रहा है। बाकी गांवों में भी जो बी सी कैटेगरी का होता है उसी से भी आ, आ, पुलिस कर्मचारियों का थाना प्रभारी के द्वारा भ्रमणशील किया जा रहा है। सभी थाने में से फोर्स गांव में जाके ग्राम सुरक्षा समिति का मीटिंग भी किया जा रहा है और थाने लेवल पे भी पीस कमेटी मीटिंग किया जा रहा है। आ, कल आ, जिला स्तर मीटिंग भी पीस कमेटी भी, भी की गई। टोटल सत्रह सौ अड़सठ होलिका दहन है, सब में भ्रमणशील किया जा रहा है। सो पुराना विवाद है, सबको निस्तारण किया जा रहा है। अभी सात आठ तारीख को पर्याप्त संख्या में फोर्स तैनात करके होली अच्छा बनाने के लिए पूरी प्रयास करेंगे।
होली और शबे बारात को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया में वरिष्ठ मुस्लिम धर्म गुरु से मुलाकात की। ब्रजेश पाठक ने मौलाना की सराहना भी की, अमन कायम रखने की पहल की और मुस्लिम धर्मगुरु की उनकी कोशिशों को लेकर सराहना भी की है।
शब-ए-रात दोनों एक ही दिन पड़ रहे हैं और लखनऊ की बहुत पुरानी ये संस्कृति है और हम लोग आपस में मिलजुल करके रहते हैं। तो दोनों लोग सामंजस्य बना करके दोनों त्योहारों को धूमधाम से हम लोग मनाएंगे। और जैसा मौलाना साहब ने तय किया है और हमारे साथ पुलिस ऑफिसर्स, स्थानीय प्रशासन के सब लोग बैठे हैं, हम सब लोगों ने तय किया है कि शांतिपूर्वक ठीक ढंग से हम लोग बढ़िया त्यौहार मनाएंगे और कहीं कोई दिक्कत ना हो। साफ सफाई पर, बिजली का और पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी पूरी रहेगी।
लखनऊ गंगा जमनी तहजीब का मरकज़ कहा जाता है, केंद्र कहा जाता है। मौलाना साहब का बड़ा योगदान हमेशा देखा गया। किस तरीके का कहेंगे और अधिकारियों को किस तरह,
हम लोग एकदम भाई की तरह रहते हैं एक दूसरे के। और लखनऊ में ये बहुत पुरानी परंपरा है, हम लोग बच्चे थे तब से लेकर आज तक हम लोग इसको कायम रखे हैं और यही हमारी तहजीब है पूरे देश दुनिया को कि हम सब मिलकर भाई की तरह रहेंगे और दोनों त्यौहार शांतिपूर्वक बहुत बढ़िया ढंग से मनाए जाएँ।
प्रदेश के अधिकारियों को क्या निर्देश?
सभी अधिकारियों को हम कहते हैं, निर्देश भी देते हैं कि शांतिपूर्वक ढंग से कैसे मनाया जाएगा और त्योहारों को शांतिपूर्वक के साथ साथ साफ सफाई और बिजली की पूरी सप्लाई होना चाहिए।
आप लोग जानते हैं कि सात अप्रैल को होली खेली जाएगी और उसी दिन शब बारात है। और अपने मुल्क की हमेशा यह रवायत रही है और ख़ासकर अपने यू पी और लखनऊ की, यहाँ पे तमाम मज़ाहिब के लोग मिलजुल करके अपने अपने फेस्टिवल मनाते हैं। और पिछले साल तो होली और जुमा और शबरात एक दिन थे, उसमें हम लोगों ने जुमे का टाइम एक्सटेंड कर दिया था। हिंदू भाइयों ने होली की बारात का टाइम एक घंटा घटा दिया था और उसका नतीजा ये हुआ कि लोगों ने होली भी पूरी आज़ादी के साथ खेली और लोग अमन सुकून से शबरात भी सबने मनाई। तो इस साल भी यही अपील लोगों से की गई है कि सब लोग होली पूरी धूमधाम से मनाएं और उसी के साथ साथ मुसलमान भाई शबरात के मौके पर कब्रिस्तान असर की नमाज यानी पाँच बजे के बाद जाएं, जिससे कि रंग खेलने वालों को भी कोई ज़हमत ना हो और कब्रिस्तान जाने वालों को भी कोई परेशानी ना हो। और हम लोगों के लिए खुशी की बात है कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब ब्रजेश पाठक साहब इस्लामिक सेंटर तशरीफ़ लाए हैं और तमाम डिपार्टमेंट्स की इन्होंने मीटिंग किया करके इस बात को इंश्योर किया है कि ये दोनों त्यौहार बहुत अच्छे पैमाने पर और अच्छे इंतज़ामात के साथ मनाए जा सकें।
उत्तर प्रदेश सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी ने सी एम योगी से मुलाकात की। दानिश ने अल्पसंख्यक विभाग के कामकाज का ब्यौरा दिया, साथ ही विशेष रोजगार मेले की प्रगति की जानकारी दी। सरकारी योजनाओं के जागरूकता कार्यक्रम के बारे में भी अवगत कराया है। साथ ही दानिश अंसारी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तारीफ भी की। कहा कि अल्पसंख्यक समाज और नौजवानों को सदैव प्रोत्साहित करने का सी एम काम करते हैं। उत्तर प्रदेश के हर जाति धर्म के लोग आज आगे बढ़कर यू पी की तरक्की में अपनी सहभागिता निभा रहे हैं। योगी सरकार की हर यह सफलता, साथ ही कहा कि जनता की सुविधाओं के यूपी सरकार पूरी ईमानदारी से धरातल पर काम कर रही है। इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।